मुर्दाबाद, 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 मुर्दाबाद पीट पीट कर तबरेज अंसारी की हत्या की ये वीडियो सब ने देखा लेकिन जारखंड पुलिस कह रही है कि तबरेज अंसारी की मौद हाट अटैक से हुई ठीक उसी तरह जैसे पहलु खान की मॉब लिंचिंग का वीडियो पूरी दुनिया ने देखा लेकिन निचली अदालत ने कह दिया कि पहलु खान को किसी ने नहीं मारा तबरेज अंसारी हो या पहलु खान सबकी हत्याओं को बिलकुल नॉर्मलाइज करने की कोशिस की जा रही कि पुरी दुनिया ने देखा कि किस तरह मजलूम ये तबरेज अंसारी को किस तरह साथ घंजे तक मारा गया पीदा गया और उनकी कई हड़िया तक तोड़ दी गई और फिर पुलिस का रवया इसमें कितना मश्कूख है कि पुलिस कितने देर से आती है ले जाती है यहां तक कि उनकी आवाज यॉएन में उठी पुरी दुनिया ने देखा लेकिन जारखन सरकार और जारखन पुलिस को वो हार्ट अटेक लगता है जारखन सरकार हो या केंदर में मोदी की सरकार इस तरह की जगहन अपराद को बिलकुल नॉर्मलाइज करने की कोशिस की जा रही है जाहे अकलाक के हत्यारों को तिरंगे में लपेट कर विदा करने की बात हो या फिर जैन सिना दोरा मॉब लिंचिंग के आरोपियों को माला पहना कर स्वागत किये जाना ये दिखाता है कि इस सरकार में किस तरह से हत्यारों को, हत्यारोपियों को सम्मानित किये जाने की प्रथा चल पड़ी है तबरेज अंसारी पर हमला करके वो सिर्फ तबरेज को नहीं मार रहे हैं बलकि उस पूरी कम्मिनिटी को एक संदेज दिने का काम कर रहे हैं कि आप लोग ना सिर्फ कहिए कि हमें जीने का अधिकार दिये हो, इंडिया में यह हमारे लिए बहुत बड़ी बात है आप पॉलिटिकल राइट को एसर्ट मत करिये, हम सोच रहे हैं कि मुस्लिम कम्मिनिटी है वो नेक्स लेवल पर जाएगी वो आप सशक्त होगी, राजनिती में भागीदारी मांगेगी, अडिमिस्टेशन में भागीदारी मांगेगी, जुडिस्री में मांगेगी लेकिन वो चाहते हैं कि आप सिर्फ घुटनों के बल पर जीने का अधिकार मांगने तक महदूत हो जाओ अगर कोई व्यक्ति किसी को थपड भी मारता है, तो वो उमीद करता है कि पूलिस को ना बता दे, यहां सुनियोजित हत्या होती है, उसका वीडियोग्राफी होता है, उसको सोचल मीडिया पर वाइरल किया जाता है, और आने पर स्वागत होता है, मंतरी जी जाते हैं, माला पहनाता है, तो यानि कि वो उस पूरे सरकल के अंदर उस क्राइम को लेजिटिमाइज करने का काम करता है, कि अगर आपको पार्टी में बड़ा बनना है, अगर आपको जिला पंचायत का टिकेट पाना है, पारसधी का टिकेट पाना है, कि उससे बड़ी तो उनकी हैं गरी लोगें बिचारे, तो आप इस तरह की हरकते कीजिए, जिससे आपको लेजिटिमाइज, आपकी पॉलिटिक्स को लेजिटिमाइज करने का काम करेंगे, यह जो पूरा मॉब लिंचिंग का मामला होता है, यह एक सुपीरिटी के प्रिंसिपल पर चलता है, कि आज जो मजब प्राद का आरोप लगा कर किसी को मार देने के जरिये, क्योंकि भाजपा नेताओं और भाजपा के बड़े नेताओं द्वारा तभी ध्यान दिया जाता है, जब हत्या का आरोप बड़ा हो, मॉब लिंचिंग जैसा, पहले दिन से यह कोशिश की गई थी, कि तबरेस के कात पूरी तरीके से एक एजंडा है कि देश में नफरते फैला दी जाए, देश का भाईचारे को खत्म कर दिया जाए, महबतों को खत्म कर दिया जाए, क्यों सीधे सीधे इस केस का इन्वेस्टिगेशन आप नहीं कहते हैं, क्यों जहां पे देखा गया है कि उसको मार मार कर जिसकी हत्या की गई है, उसको आप एक natural death, causes of natural death आप बताकर उस चीज को dilute करने की कोशिश कर रहे हैं, ये बात से साफ साफ पता चलता है कि सरकार क्या चुपाना चाहरे है, जो forces आद सरकार में बैठे हैं, वो इन चीजों को बढ़ावा दे रहे हैं, जो पहला केस हुआ है कोई केस में भी तक सजा नहीं हो पाई है, और हर मुझरिम के पीछे आपको एक ही सम्नटन खड़ावा नदर आएगा, उसका नाम भाचपा और RSSS के लोग हैं, वो उनके साथ खड़े हैं, वो उनको वकीलों के हिसाब से मदद कर रहे हैं, परसाशनिक तोर पे मदद कर रह तो नहीं है, जो उनका खाब है, हिंदू रास्ट बनाने का, वो सिर्फ उस खाब की तामीर के लिए ये काम कर रहे हैं, जिस तरह से वो मुसल्मानों को, दलीतों को, पीछडों को, आदिवासियों को दबा कर, उनके आवास को दबा कर, रोकने की कोशिच करने, या उनको कम खामोस बैटने का ये ये तरह से तरीका है कि करके ये ये चारें कि ये लोग खामोस बैट जाए हैं, और हम जैसा है, जैसा हिंदूस्तान चाहाएं, वो बनाएं. जिन्दाए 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 जि तम भी जिन्दा है चपरत्माला